प्रभु चरणों में वंदन करते हुए मैं Prashant Solanki स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार Prashant Solanki English पर। आज से हम शुरू करने जा रहे हैं आपके अपने इस चैनल पर एक सीरीज जिसके अंतर्गत हम PRACTICE SET लगा रहे होंगे। आपकी आगामी जितनी भी परीक्षाएं हैं उन सभी परीक्षाओं को टारगेट करते हुए हमने स्टार्ट करा है। कुछ कुछ PRACTICE SET हम कराएंगे। ये PRACTICE SET नंबर वन है। फिलहाल जो हमने स्टार्ट किया है वो है ग्यारह दिन ग्यारह सेट्स, यानी कि आपको डेली एक सेट कराया जाएगा और ग्यारह दिन के अंदर आपको ग्यारह सेट्स कराए जाएंगे। ये सेट्स डेली आपको एक सेट मिलेगा और जो टाइमिंग रहेगी वो, क्योंकि ये ग्यारह दिन ग्यारह सेट्स हैं तो हमने इसकी टाइमिंग को भी ग्यारह बजे रखा है। सो ग्यारह ए एम पे एग्जैक्ट आपकी जो क्लास है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो ग्यारह बजे आपको यहाँ पे टेस्ट मिल जाएगा। तो आप सभी लोग जरूर जरूर एक PRACTICE SET डेली लगाएं, इससे आपकी जो english की तैयारी है उसको एक अलग लेवल का बूस्ट मिलेगा। इसी प्रकार से इस चैनल पे आगे जितनी भी और परीक्षाएं होंगी आपकी, सी एच एस एल हो गया, सी जी एल हो गया, एम टी एस हो गया, उन परीक्षाओं के लिए भी हम स्पेशल कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बीच बीच में करते रहेंगे। और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इन सारी की सारी जो चीजें हमारे द्वारा की जा रही हैं इनका फायदा उठाओगे। हमने अभी अभी रैंकर्स गुरुकुल पे भी एक सोलह दिन सोलह मैराथन नाम से cpo को टारगेट करते हुए एक सीरीज स्टार्ट की है, जिसके अंतर्गत सोलह दिन के अंदर आपका कंप्लीट english को मैं कवर करा रहा हूं, जिससे कि कैसे भी करके आपके पचास में से पचास मार्क्स आ पाए। वहां पे आप थ्योरी हमसे पढ़ रहे हैं, वहां पे आप बहुत सारी चीजें हमसे देख रहे हैं। यहाँ पे अगर आपको मॉक टेस्ट चाहिए तो वो भी हम उसके आपके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं। एक ही जगह पे सब चीजें करना पॉसिबल नहीं होता है, तो ये एक अलग चैनल पे आपको अलग से सेपरेट english के लिए चीजें दी जा रही हैं। आपको पता ही है ऑलरेडी वोकैब वंडर्स नाम से एक चैनल पे मैं डेली वोकैबुलरी की क्लास भी आपको एक दे रहा होता हूं। तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप सभी लोग बहुत अच्छे तरीके से इन सारी चीजों का फायदा उठाएंगे। बहुत ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं शुरुआत करना चाहूंगा क्लास की, और क्लास की शुरुआत से पहले बस एक बार भगवान के चरणों में जरूर वंदन करूंगा। बाकी आप में से बहुत सारे बच्चे सीजीएल के लिए जो तैयारी कर रहे हैं, उनकी जो english का सिलेबस अगर नहीं हुआ है और उनको ये है कि PRACTICE SET लगाएं नहीं लगाएं, तो अगर आपको सिलेबस को कंप्लीट करना है बेहतर ढंग से तो आपके लिए ये english का वीओडी बैच है, रिकॉर्डेड बैच। आरजी विक्रमजीत ऐप पे ये बैच अवेलेबल है। इस बैच को अपडेट किया जा रहा है, बिल्कुल फ्रेश कंटेंट इसमें डाला जा रहा है। अगले दस दिन के अंदर आप देखोगे सारी चीजें आपको फ्रेश मिलेंगी। तो बहुत अच्छा बैच है, आप इससे तैयारी कर सकते हैं, प्रॉपर तैयारी। बाकी मेरे भाई रैंकर्स गुरुकुल पे आपके लिए सोलह दिन सोलह मैराथन और वोकैब वंडर्स पे वोकैब संजीवनी एक्सप्रेस ऑलरेडी चल रही है। तो टारगेट ये है कि आप लोगों की तैयारी को हम एक अलग लेवल पे लेके जाएं, नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएं। जो बच्चे हमसे पढ़ाई कर लेते हैं, सिलेबस कंप्लीट कर लेते हैं और प्रैक्टिस की कमी जिन बच्चों को लगती है, उनको कभी प्रैक्टिस की कमी ना लगे, ये सोच के साथ में ये PRACTICE SET की सीरीज हमने शुरुआत करी है। पहला आपका क्वेश्चन है, it took seven years for Harish to dash his migration migraine.
देखो माइग्रेन आपका जो सर का दर्द होता है ना, वही होता है माइग्रेन। कहा गया है इट टुक, इट आपका सब्जेक्ट है, टुक, टुक आपकी वर्ब है। इट टुक क्या लगा उसको? सेवन ईयर्स, तो सेवन ईयर्स यहाँ पे ऑब्जेक्ट है। सेवन ईयर्स लगे, सात साल लगे। फॉर किसको लगे? फॉर हरीश। ये टू या फॉर यहाँ पे आ जाता है इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट को दिखाने के लिए अक्सर करके। So it took seven years for Harish, तो यहाँ पे फॉर प्रेपोजिशन है, उसका ऑब्जेक्ट आ जाएगा हरीश। और आगे आपका लगा रखा है टू। अब टू यहाँ पे क्या है? टू आपका यहाँ पे इन्फिनिटिव मेकर है, और इसके बाद में सामान्यतः आप पाओगे क्या आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन में इसमें भी सेक है, इसमें भी सेक है, इसमें भी सेक है, यहाँ पे भी सेक है। तो इससे हम कोई ऑप्शन नहीं निकाल पाएँगे। अब आप देखोगे यहाँ पे सेक डाउन है, सेक आउट है, सेक ऑफ है, सेक अप है। ये चारों की चारों फ्रेजल वर्ब होती हैं। इंटरेस्टिंग बात यह है कि सेक वर्ब से लगभग यही चार पाँच फ्रेजल वर्ब बनती हैं और सारी की सारी ऑप्शन में दे रखी हैं। ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए आपको पूरा का पूरा फ्रेजल वर्ब की नॉलेज होनी चाहिए। मान लीजिए फ्रेजल वर्ब की नॉलेज आपको नहीं है तो फिर क्या करोगे? आपने मान लीजिए कभी shake off, shake out, shake up ये सब चीजें नहीं पढ़ी हैं तो कैसे करोगे? मेरे भाई देखो, आपको छोटी छोटी चीजें मैं बताऊँगा। सेक का मतलब होता है सामान्यतः किसी चीज को इस टाइप से हिलाना। जैसे कि लाइक मेरे हाथ में ये एसी का रिमोट है, अगर मैं इसको हिला रहा हूं तो क्या कर रहा हूं, ये सेक कर रहा हूं। अक्सर करके आपने देखा होगा जब कोई आ, जैसे बॉटल वगैरह होती है, जो दवाई की शीशी होती है, उस पर लिखा रहता है कि सेक बिफोर यूजिंग, ठीक है। तो यूज करने से पहले उसको हिला लें अच्छे से बोतल को, जिससे कि नीचे दबी जो जमी हुई दवा है वो भी ऊपर आ जाए। तो सेक का मतलब ये हो गया। अब देखो एक है यहाँ पे डाउन, सेक डाउन, डाउन का मतलब है नीचे। तो यहाँ से आप इसका मीनिंग कनेक्ट करके याद रख सकते हैं। सेक डाउन का मतलब होता है चीजों का एस्टेब्लिश होना, जो चीजें काफी लंबे टाइम से चली आ रही हैं, ठीक नहीं हो पा रही हैं, जब धीरे धीरे चीजें सेटल डाउन होने लगे तो सेक डाउन आप सेटल डाउन कह सकते हैं। तो सेटल डाउन तो नहीं होगा भाई, माइग्रेन सेटल डाउन थोड़ी ना होगा। माइग्रेन से तो आपको क्या पाना है, छुटकारा पाना है। माइग्रेन का जो पेन होता है उसकी बात करी जा रही है। एक है आपका shake out, shake out, shake out का क्या मीनिंग होता है? सेक आउट, देखो आउट का मतलब होता है बाहर, आउट का मतलब क्या होता है, बाहर। लाइक मैंने ये लिया, मान लेते हैं ये एक डब्बा है और इसको मैंने ऐसे जोर से हिलाया और ये डब्बा खुल जाता है और इसके अंदर से चीजें निकलने लगती हैं, डस्ट के पार्टिकल्स हो गए या कोई ऐसी चीज। तो सेक आउट का मतलब है किसी चीज को हिला के खोल देना जिसके उन, जिससे उसके अंदर की चीजें कुछ निकल जाएँ। तो सेक आउट, आउट का मतलब बाहर, वहाँ से कनेक्ट करके याद कर लोगे मेरे भाई। आगे एक दे रखा है सेक अप। भाई देखो सेक अप का मतलब होता है ऊपर करना। सेक अप जनरली तब लगाते हैं हम जब चीजों में फेर बदल करते हैं। फेर बदल करने के लिए सेक अप होता है, और खास करके चीजों में जो इंपॉर्टेंट है, अप है यानी कि पॉजिटिव सेंस है ऊपर का, तो सेक अप का मतलब है जरूरी या फिर आपका जो इंपॉर्टेंट होते हैं वो बदलाव करना। एक है आपका सेक ऑफ।
ऑफ एक प्रेपोजिशन जब होती है तो ये डिटैचमेंट को दिखाती है। डिटैचमेंट का मतलब होता है चीजों का अलग होना, दूर होना, अलग होना। अब एक बात बताइएगा, हम क्या कह रहे हैं कि हरीश को सात साल लगे क्या करने में, अपने माइग्रेशन से छुटकारा पाने में। जब हम किसी चीज से छुटकारा पाते हैं तो इसका मतलब हम उससे दूर होते हैं। भाई मान लीजिए कि आपकी कोई गंदी आदत है, मान लीजिए आप में से कोई बच्चा ऐसा है जो स्मोक करता है, और स्मोक से आप क्या कहो पाओगे, छुटकारा पाना है। स्मोक करना बहुत गलत बात होती है, उसे छुटकारा तो पाना पड़ेगा। छुटकारा अगर आपको पाना है इसका मतलब है कि आपको उसको दूर करना पड़ेगा, और दूर करने के सेंस में, डिटैचमेंट के सेंस में, अलग करने के सेंस में क्या आता है, ऑफ आता है। इसीलिए यहाँ पे आप आसानी से आंसर मार्क कर सकते हो, सेक ऑफ। देखो इसी प्रकार से जब भी आपके सामने फ्रेजल वर्ब्स के क्वेश्चन आए तो आप एक एक जो पार्टिकल बोलते हैं, ये जो पीछे प्रेपोजिशन आप बोल देते हैं, ये जो पार्टिकल होता है एक्चुअल में, इसके मीनिंग से कनेक्ट करके एटलीस्ट आप आंसर मार्क कर सकते हो, आपने फ्रेजल वर्ब पढ़ी हो या ना पढ़ी हो। बात समझ आई कि किस तरीके से आप इनको याद रख सकते हो, किस तरीके से आंसर मार्क कर सकते हो। बाकी भाई फ्रेजल वर्ब के लिए हमने एक शॉर्ट्स की सीरीज शुरू करी है जिसके अंदर हम डेली एक शॉर्ट वोकैब वंडर्स पे डालते हैं, जिसमें फ्रेजल वर्ब आपको पढ़ा रहे होते हैं, बता रहे होते हैं। तो बड़े अच्छे अच्छे शॉर्ट्स बनाए हमने, धीरे धीरे आपको वोकैब वंडर्स पे बहुत सारे दिखेंगे, तो आप वहां जाके उनको देख सकते हैं, ठीक है। बाकी अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे भाई। आज की क्लास का दूसरा क्वेश्चन है स्पिल द बीन्स। ये आपका ईडियम होता है, इसका मीनिंग पूछा गया है। स्पिल द बीन्स का मतलब होता है, देखो बीन्स को स्पिल कर देना यानी फैला देना, कोई चीज फैला दी, एक तरीके से कहते हैं रायता फैला दिया पूरा, जो राज था वो राज खोल दिया, बीन्स को स्पिल कर दिया, फैला दिया। स्पिल द बीन्स का मतलब हो जाता है टू रिवील, रिवील का मतलब होता है खोलना, ठीक है। रिवील का मतलब क्या हो जाता है भाई, खोलना। So to spill the beans का मतलब होता है राज खोल देना। तो राज खोलना basically to spill the beans. तो to reveal secret information, secret information को रिवील कर देना। बाकी ऑप्शंस हैं टू टॉक रैंडमली, रैंडमली मतलब कुछ भी बात कर रहे हैं। To ruin one's plan, plan को रुइन करना नहीं है, सीक्रेट को खोलना है। टू मेक एनीथिंग विजिबल, दिखाना नहीं है किसी चीज को, जस्ट सीक्रेट वाली बात आपको यहाँ पे लानी पड़ेगी। अगला जो आपका क्वेश्चन है, select the most appropriate option that can substitute the underlined segment in the given sentence. The team leader tried to remain positive और ऑप्टिमिस्टिक, यानी कि पॉजिटिव रहना है और ऑप्टिमिस्टिक। तो टू रिमेन पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्टिक इसके लिए ईडियम पूछा गया है। और आगे लिखा है इन दी सिचुएशन, सिचुएशन में even though they were facing tough competition and limited resources. अभी रिसेंटली आपने देखा होगा हार्दिक पांड्या आईपीएल में कप्तानी कर रहे हैं। अभी उनकी एक पिक्चर वायरल हो रही थी जिसमें वो बड़े जोर से हंस रहे हैं और वहां पे एक चीज लिखी गई थी कि अगर कोई मैन यानी कि आदमी जोर से बड़ी सी स्माइल अगर उसके चेहरे पे हो तो समझ जाइएगा कि उस आदमी के दिल में कुछ ना कुछ दर्द है। तो बड़ी सी स्माइल जब किसी के चेहरे पे हो तो इसका मतलब यह है, खास करके मैन के लिए बात कही जाती है कि उसके मतलब सीने में कोई दर्द है। मतलब ये जो वो है ना कुछ शायरी टाइप में कि ये जो तुम मुस्कुरा रहे हो, क्या बात है जो छुपा रहे हो, क्या दर्द है जो छुपा रहे हो। तो वो दर्द छुपाने के लिए अक्सर करके लड़के लोग स्माइल करते हैं क्योंकि बहुत सारे दर्द दिल में इधर उधर से रहते ही हैं। तो यहाँ पे वही ईडियम है कि दिल में दर्द है उसके बाद भी स्माइल करना, पॉजिटिव रहना, ऑप्टिमिस्टिक रहना। बहुत सारी चीजें आपके ऊपर बर्डन है, बहुत सारी चीजों से परेशान है, ऑफिस की, इधर उधर की, लेकिन उसके बाद भी ऑप्टिमिस्टिक रहना, पॉजिटिव एटीट्यूड कैरी करना, उसके लिए ईडियम क्या होता है, यही ये SSC CPO के क्वेश्चन में पूछा गया। इसके लिए ईडियम होता है to put a brave face, यानी कि आपका जो फेस है, आपके अंदर दिल में कितने सारे दुख हैं वो अलग, लेकिन आपका फेस इतना बहादुर है कि उसके ऊपर मुस्कान रहती है, उसके ऊपर स्माइल रहती है। तो इसके लिए करेक्ट ईडियम यही होता है to put a brave face on. इसका मतलब है कि मुश्किलों के बावजूद मुस्कुराते रहना। एक यहाँ पर बाकी ऑप्शंस को एक बार देखते हैं। To put a to put on a strong exterior. Strong exterior का कोई मतलब नहीं है, हालाँकि स्ट्रॉन्ग एक्सटीरियर को अक्सर करके हम यूज कर लेते हैं स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर के लिए, खास करके ऐसे व्यक्ति जिनका जो अच्छे दिखते हैं उनके लिए यूज कर लेते हैं कई बार इसको। आगे सी ऑप्शन में दे रखा है to put a strong hand forward, यानी कि हाथ आगे बढ़ाना एक तरीके से, उसका भी कोई ज्यादा सेंस नहीं है यहाँ पे। To put a strong desire in front of, strong desire का मतलब है कुछ अपने मन की कोई इच्छा जो ज्यादा ही कुछ चाहते हैं आप लोग। नेक्स्ट देखेंगे अगला क्वेश्चन आपका, एंटोनिम पूछा गया है एधेयर का। भाई एधेयर टू का मतलब होता है किसी चीज को फॉलो करना। तो एंटोनिम देखेंगे, देखो ऑब्जर्व करने का मतलब है अगेन फॉलो करना। क्लिंग का मतलब भी होता है किसी चीज पे टिके रहना, किसी चीज पे स्टिक रहना। कंप्लाई करने का मतलब भी होता है किसी चीज को फॉलो करना। तो ये तीन तो सिनोनिम है। फ्लाउट करने का मतलब होता है किसी चीज, रूल वगैरह को, कानून वगैरह को तोड़ देना। तो कानून को तोड़ना यानी कि फ्लाउट करना। ठीक है, आगे देखेंगे अगला जो आपका क्वेश्चन है, I like all games instead of cricket. तो इंस्टीड की जगह पे क्या आ सकता है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है। ठीक है, इंस्टीड ये ऑफ पूरे को अंडरलाइन कर लेना। ठीक है, तो मैंने कहा I like all games, मुझे सारे गेम्स पसंद है क्रिकेट को छोड़ के। और क्रिकेट को छोड़ के तो एक ऐसा प्रेपोजिशन चाहिए जो ये दिखाए कि देखो यहां से सेंटेंस को एक बार पूरा समझेंगे। आई सेंटेंस का सब्जेक्ट है, लाइक आपकी वर्ब है, इस वर्ब का ऑब्जेक्ट है ऑल गेम्स, मुझे सभी गेम्स पसंद है। अब आगे आपको अगर कुछ नई इंफॉर्मेशन को ऐड करना है तो नई इंफॉर्मेशन को ऐड करने के देखो क्योंकि सब्जेक्ट आ चुका, वर्ब आ चुकी, ऑब्जेक्ट आ चुका, सेंटेंस के जो नेसेसरी एलिमेंट्स होते हैं वो आ चुके। अब अगर कोई चीज ऐड करनी है तो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होगी। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन को ऐड करने के लिए या तो कोई आप एडवर्ब लगा सकते हैं, या एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन को ऐड करने के लिए कंजंक्शन लगा के अगली क्लॉज लिख सकते हैं, और या फिर प्रेपोजिशन लगा के उसका ऑब्जेक्ट लिख सकते हैं। यही चीजें लिख सकते हो आप। अब आप देखोगे क्योंकि आगे सब्जेक्ट वर्ब है नहीं तो कंजंक्शन की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज, आगे क्रिकेट दे रखा है, क्रिकेट जो कि नाउन है, और नाउन आपके सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बन सकते हैं। तो नाउन यहाँ पे सब्जेक्ट तो है नहीं क्योंकि इसके आगे वर्ब नहीं है, तो इसका मतलब है नाउन क्या रहा होगा, ऑब्जेक्ट है। अगर ये ऑब्जेक्ट है तो इसके लिए क्या आया होगा, आप कहोगे सर प्रेपोजिशन ऑब्जेक्ट लेती है। तो हमें यहाँ पे जरूरत किसकी चीज की है भाई, प्रेपोजिशन की हमें जरूरत है। बहुत सिंपल सी बात है। अगर प्रेपोजिशन की जरूरत है तो देखो यहाँ पे आप देखोगे रेदर, रेदर के साथ में then का पेयर होता है, कोई then वगैरह नहीं आया, इसको हटा देंगे। ऑब्जेक्ट एक वर्ब होती है, वर्ब की नहीं प्रेपोजिशन की जरूरत है। एक्सक्लूड एक वर्ब होती है, वर्ब की नहीं प्रेपोजिशन की जरूरत है। और एक्सेप्ट आपकी एक प्रेपोजिशन होती है, एक्सेप्ट लिख देते हैं, कई बार एक्सेप्ट फॉर लिख देते हैं, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हालाँकि अगर यहाँ पे एक्सक्लूड की जगह पे एक्सक्लूडिंग होता तो तो सही हो सकता था, लेकिन एक्सक्लूड आपका नहीं होता है ना। इंक्लूडिंग और एक्सक्लूडिंग ये दोनों प्रेपोजिशन का काम कर जाते हैं, लेकिन इंक्लूड और एक्सक्लूड ये दोनों वर्ब का काम करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला जो आपका क्वेश्चन है ये है select the sentence that has a spelling error. अब चार सेंटेंस लिख रखे हैं, इनमें से देखना है कि कौन से में स्पेलिंग एरर है। शुरुआत से पढ़ते हैं। One has to understand, one has to understand, one आपका सब्जेक्ट है, वन का मतलब होता है सभी, कोई भी, एनी वन, ठीक है। Has to, has to have to हम तब लगाते हैं जब हमें ये दिखाना हो कि कोई चीज आपको करनी पड़ेगी, तो सभी को ये समझना चाहिए, कर टू अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड यानी समझना चाहिए, टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। क्या समझना चाहिए, द रूडिमेंट्री। अब देखो रूडिमेंट्री में ही स्पेलिंग एरर मिल गया। रूडिमेंट्री का मतलब होता है वेरी बेसिक, जो एकदम बेसिक नेचर की चीजें, जो एकदम स्टार्टिंग की चीजें, उनको रूडिमेंट्री कहते हैं। और रूडिमेंट्री की जो स्पेलिंग होती है उसमें एम, ये जो M E N T A R Y होता है, तो रूडिमेंट्री में ए आ जाएगा, तो एरर आपका यहीं पे, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, स्पेलिंग एरर पूछा था, ठीक है। बाकी सेंटेंसेस को आप एक बार पढ़ लेना तो डिटेल में। रूडिमेंट्री फैक्ट दैट इंटेलिजेंस, देखो यहाँ पे सही है, यहाँ पर क्योंकि आई लिख रखा है और उसके बाद में जी ई एन सी ई लिख रखा है। यहाँ पर भी आप देखोगे इंटेलेक्चुअल भी ठीक है, ध्यान देना भाई, इंटेलिजेंस में डबल एल के बाद में आई आता है, लेकिन इंटेलेक्चुअल हो गया, इंटेलेक्ट हो गया, इसमें ई आता है। तो ये बेसिक सी चीजें हैं, आपको पता होनी चाहिए स्पेलिंग के बारे में। बाकी कोई मुश्किल ऐसा सब दिख नहीं रहा है आपको इसमें, आगे देखेंगे। अगला आपका क्वेश्चन है select the most appropriate idiom for the underlined word segment, यानी यहाँ पर वर्ड दे रखा है, इसके लिए ईडियम पूछा है कौन सा होगा। अब देखते हैं, ही सीम्स, ही सब्जेक्ट है, सीम्स आपकी वर्ब है। टू बी अनडिसाइडेड, उसको देख के लग रहा है कि वह अनडिसाइडेड है, अनडिसाइडेड के लिए ईडियम पूछा है। अबाउट किस चीज के बारे में, वेदर To move to another city for better prospects, कि किसी दूसरी सिटी में बेटर प्रोस्पेक्ट्स के लिए जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, इस चीज को लेके वो अनडिसाइडेड है। अब देखेंगे counting down the days. Counting down the days एक ईडियम है जिसका मतलब होता है जब हम कहते हैं ना दिन गिनना। मान लीजिए जैसे कि आप में से बहुत सारे लोग हैं, आपने पेपर दिया, अभी cpo का पेपर देंगे आप, आपका पेपर बढ़िया से गया, आपका फिजिकल टॉप क्लास गया, आपने क्लियर कर दिया, उसके बाद में आपने मेंस दिया, मेंस में आपने जो जो चीज़ें मैंने बताई वैसे वैसे सारी चीज़ें की और आपके मेंस में एक सौ पचानवे नंबर बने। उसके बाद में आपके मेडिकल की कॉल आई और मेडिकल की कॉल आई, आपका मेडिकल भी क्लियर हो गया। अब आप दिन गिन रहे हैं कि किस दिन रिजल्ट आए और मैं टॉप मारूं, मुझे दिल्ली पुलिस मिले। तो जब कोई बहुत अच्छा काम होने को होता है तो हम अपने, हम दिन गिन रहे होते हैं। तो काउंटिंग डाउन द डेज का मतलब बेसिकली यही होता है कि दिनों को गिना, गिन गिन के निकालना है किसी चीज़ के इंतजार में। जैसे कि फिर जब नौकरी लग जाएगी तो फिर शादी होगी, तो फिर शादी के लिए एक एक दिन को निकाल रहे होगे गिन गिन के, है ना। आगे देखो, एक दे रखा है bouncing off the walls. Bouncing off the walls का मतलब होता है जैसे आपने बचपन में, खैर आप तो एंड्रॉयड के ज़माने के लोग हैं, जैसे हमारे टाइम पे एक मोबाइल आते थे छोटे छोटे नोकिया के, तो उसमें एक बाउंस नाम का गेम होता था, बड़ा अच्छा सा लगता था। एक बॉल होती थी, उसको बाउंस कराते कराते आगे तक ले जाते थे, ठीक है। तो वो बॉल को खेलने में बड़ा एनर्जी चाहिए होती थी, तो बाउंसिंग ऑफ द वॉल्स, वो दीवारों पे ही बॉल घूम रही होती थी, तो वो दीवारों पे इधर उधर बाउंस करना, उछल कूद करने, इसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा एनर्जी लगती है। तो बाउंसिंग ऑफ द वॉल्स का मतलब होता है बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होना, ठीक है। एक है running out of steam, steam भाप खत्म हो जाए, आउट ऑफ का मतलब है किसी चीज का खत्म होना, एंड होना। तो भाप का खत्म होना, इसका मतलब है जितनी एनर्जी आपके अंदर है वो धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। और एक है sitting on the fence. Fence का मतलब होता है दोस्त बाउंड्री, बाउंड्री पे बैठा है, समझ नहीं आ रहा है कि इधर जाऊं या इधर जाऊं, यानी कि डिसाइड नहीं कर पा रहा है कि इधर या इधर। तो यही आपका हो जाता है running out of, sorry sitting on the fence. तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनडिसाइडेड वाला। आगे देखेंगे, अगला आपका क्वेश्चन है he could be pass his exams. Error detection का क्वेश्चन है और बहुत आसान क्वेश्चन है। आप सभी को मैंने बहुत बार बार बताया, बहुत बेसिक्स ऑफ english जब मैं पढ़ाता हूँ ना वहीं पे, कि ये जो बी वर्ब है, बी, इस बी वर्ब के बाद में अगर कोई वर्ब आएगी तो वो दो फॉर्म में आ सकती है मेरे भाई, या तो वो वर्ब की थर्ड फॉर्म आ सकती है और या फिर वो वर्ब की आईएनजी फॉर्म आ सकती है। दो ही फॉर्म आ सकती है, दो ही आ सकती है। अच्छा, थर्ड फॉर्म जब आती है तो पैसिव सेंस होता है, ठीक है, और आईएनजी फॉर्म जब आती है तो कॉन्टिन्यूअस फॉर्म टेंस होता है।
अब यहाँ पे क्या लगा रखा है, बी के बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा रखी है we one, पास। इसका मतलब है एरर तो पक्का यही है। एक बार पूरे सेंटेंस को अब समझ लेते हैं, आंसर मार्क हो जाएगा यहाँ से आसानी से। ही सेंटेंस का सब्जेक्ट है, कुड आपकी हेल्पिंग वर्ब है। उसके बाद में बी प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगा रखी है जो कि गलत है। अब इसकी जगह पे क्या सही आएगा ये हमें देखना है। पास का ऑब्जेक्ट दे रखा है his exams, वह अपने एग्जाम्स पास कर सकता था या कर सकता है इफ, इफ आपका सब्जेक्ट मतलब कंजंक्शन बन गया, आगे ही आपका सब्जेक्ट है। स्टडीड, अब आप देखोगे कंडीशनल सेंटेंस बन रहा है, इधर we to है तो इधर क्या होना चाहिए, could plus we one या वुड प्लस we one या माइट प्लस we one. तो कंडीशनल सेंटेंस के स्ट्रक्चर को देख के हम कह सकते हैं इसमें बी का कोई रोल नहीं है, पहली बात। दूसरा हम ये भी कह सकते हैं दोस्त, यहाँ पे क्या हमें कॉन्टिन्यूस की जरूरत है? आप कहोगे बिल्कुल नहीं भाई, एग्जाम पास होना कोई कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है या एक दिन की बात है? सिंपल भाई, जिस दिन रिजल्ट उस दिन पास या फेल, ये कभी भी कॉन्टिन्यूस एक्शन में नहीं आ सकता है ना। तो इसका मतलब है कॉन्टिन्यूस नहीं बना सकते थे। दूसरा, क्या पैसे बनाएंगे? ये बंदा एग्जाम को पास करेगा या एग्जाम इसे पास कर जाएगा? पर्सन एग्जाम को पास करता है, इसका मतलब है एक्टिव सेंस है। एक्टिव सेंस है तो पैसिव भी नहीं बना सकते थे। इसका मतलब है यहाँ पे बी का रोल नहीं था, कुड के बाद में सीधा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म पास लिखनी थी हमें। यही आपका एरर है। सेकंड पार्ट में आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन की तरफ। एंटोनिम पूछा गया है किसका भाई? डिक्लाइन का। देखो डिक्लाइन के दो मीनिंग होते हैं, एक तो किसी चीज के लिए मना कर देना और एक किसी चीज का घटना, दोनों मीनिंग होते हैं। अब देखते हैं डेमोन्स्ट्रेट करने का मतलब है किसी चीज को दिखाना। अब दिखाना तो ना तो भाई मना करने के सेंस में आ रहा है और ना घटने के सेंस में आ रहा है। एस्केप का मतलब भाग जाना, ये भी एंटोनिम किसी सेंस में नहीं बन पाएगा। ट्रेवर्स, अब देखो ये आपको हर क्लास में एक मैं दिया करूंगा वर्ड ऑफ द डे, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में मिला करेगा। हर क्लास में हम एक ये सिस्टम रखेंगे, जितने भी आपके 11 के 11 सेट मिलेंगे, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में आंसर। और जब हम कल की क्लास ले रहे होंगे तो सबसे पहले क्लास में इसी को एक्सप्रेस मतलब एक्सप्लेन करेंगे। वर्ड ऑफ द डे है, कमेंट करना है आपको कि इसका मतलब क्या होता है। हालांकि मैं आपको बता देता हूं कि ये आपका आंसर नहीं है, ठीक है, वर्ड ऑफ द डे। तो ऐसा क्वेश्चन नहीं देंगे जो आंसर हो, क्योंकि आंसर को तो एक्सप्लेन करना ही है यहाँ पे। तो ट्रेवर्स, ट्रेवर्स क्या होता है? अब देखो एक वर्ड दे रखा है असेंड। भाई देखो जैसे डिसेंड का मतलब होता है नीचे आना, ऐसे डिक्लाइन का मतलब होता है नीचे आना, असेंड का मतलब होता है ऊपर जाना। तो असेंड आपका करेक्ट एंटोनिम हो जाएगा यहाँ पे। तो करेक्ट आंसर इज असेंड। बाकी इसका आंसर जरूर बताएंगे भाई ट्रेवर्स का, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। आगे देखेंगे अगला आपका क्वेश्चन है टू रिस्ट्रेन और compel a person to do something by force. One word substitution पूछा गया है, किसका भाई? किसी को रिस्ट्रेन यानी कि रोकना, कंपेल यानी कि किसी को फोर्स करना। क्या करना भाई? अ पर्सन किस चीज के लिए? टू डू समथिंग, कुछ करने के लिए, बाई फोर्स, जबरदस्ती। एक ऑप्शन दे रखा है कैजुअलिटी। भाई कैजुअलिटी वो पर्सन की हम बोलते हैं जहां पे किसी की डेथ हो जाती है, कैजुअलिटी हो गई यानी किसी की डेथ हो गई।
एक है कॉन्वॉय, कॉन्वॉय का मतलब होता है काफिला, गाड़ियों का खास करके। एक है कॉन्सेंसस, कॉन्सेंसस का मतलब होता है जनरल एग्रीमेंट, जहां पे जनरल पब्लिक का एक चीज को लेके एक मत हो। और एक है कोर्स, कोर्स का मतलब होता है किसी चीज के लिए फोर्स करना, किसी को, किसी चीज के लिए किसी को फोर्स करना। यही आपका करेक्ट आंसर है। ये दो दिन पहले वो क्या वंडर्स पे भी मैंने पढ़ाया था शब्द, ठीक है। आगे देखेंगे भाई, अगला आपका क्वेश्चन है, ये फिल करना है, फिल इन द ब्लैंक का क्वेश्चन है। This is not dash exhaustive list of words. पहली बात ये, लिस्ट आपका सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, बिना आर्टिकल के नहीं आ सकता है, तो नो वर्ड रिक्वायर्ड वाला नहीं आ सकता है। मैनी के साथ में प्लूरल नाउन आया करता है, मैनी नहीं आ सकता क्योंकि लिस्ट आपका सिंगुलर नाउन है। अच्छा, एक बार और अच्छे से सेंटेंस को समझते हैं। दिस आपका सब्जेक्ट है, इज आपकी वर्ब है, आगे नॉट आ गया आपका, इसके बाद में लिस्ट दिया गया है नाउन, यानी कॉम्प्लीमेंट में एक नाउन है, आगे ऑफ प्रेपोजिशन है, उसका ऑब्जेक्ट है वर्ड्स, और लिस्ट के लिए एडजेक्टिव आ गया क्या, एग्जॉस्टिव, ये एडजेक्टिव है। अब आपको लिस्ट क्योंकि सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, इसके लिए आर्टिकल चाहिए। सिंगुलर काउंटेबल नाउन के साथ आर्टिकल ए I N का प्रयोग किया जाता है। अब ए नहीं आ सकता क्योंकि साउंड ऐसे है, तो इसका मतलब ए नहीं, एन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, an exhaustive list of words. आगे देखेंगे, अंडरलाइन पार्ट जो है दे रखे, एरर का क्वेश्चन है बेसिकली, एरर डिटेक्शन का, और part been, have, work for, ये फॉर को और अंडरलाइन कर लो बस, ठीक है। Have they been work for, अब देखो हैव के बाद में हमेशा हैज हो, हैव हो, हैड हो, कुछ भी हो, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। बी की कोई भी फॉर्म हो, इसके बाद में या तो आईएनजी आती है, ठीक है, और या फिर आपकी वर्ब की थर्ड फॉर्म अभी बताई थी पिछले क्वेश्चन में। अब आप यहाँ पे देखोगे हैव के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रखी है बीन, बी की थर्ड फॉर्म होती है बीन, लेकिन बी के बाद में क्या आईएनजी आ रखी है, आप कहोगे नहीं आ रखी, इसका मतलब है वर्क में गलती है। वर्क में गलती है तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, B option is the correct answer. आगे देखेंगे, अब ये एक क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन है, एक बार वीडियो को पॉज करेंगे और खुद से अटेम्प्ट करने की कोशिश करेंगे भाई, टाइमर लगा के एक डेढ़ मिनट लगा के खुद से अटेम्प्ट करेंगे। बाकी एक बार देखते हैं। Rabindranath Tagore founded a small school. Rabindranath Tagore ji की बात की जा रही है, उन्होंने फाउंडेड यानी कि देखो एक वर्ब होती है आपकी फाइंड, और फाइंड का मतलब होता है खोजना, इसकी we to होती है फाउंड और वी थ्री भी होती है फाउंड, और एक आपकी वर्ब होती है फाउंडेड, खुद से फाउंड, और इसकी we to और वी थ्री जो होती है वो होती है फाउंडेड। इसका मतलब होता है खोजना, कुछ ढूंढना, और इस फाउंड का मतलब होता है स्थापना करना। यहाँ पे स्थापना के सेंस में फाउंडेड लिख रखा है। तो रविंद्रनाथ टैगोर फाउंडेड, रविंद्रनाथ टैगोर सब्जेक्ट है, फाउंडेड आपकी वर्ब है। क्या फाउंड किया? अ स्मॉल स्कूल, ये ऑब्जेक्ट हो गया। एक इस, इस छोटा सा स्कूल उन्होंने स्थापित किया। एट आपका प्रेपोजिशन है, उसका ऑब्जेक्ट हो गया शांति निकेतन, ठीक है, शांति निकेतन पर। इन आपका प्रेपोजिशन है, उसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा 1901। एंड कंजंक्शन है कला भवन, और कला भवन से भी जोड़ा गया है, और कला भवन को भी उन्होंने स्थापित किया।
एन आर्ट स्कूल, और कला भवन को बोला गया है कि यह एक आर्ट स्कूल था। इन 1919 यानी कि 1919 में, विच जो के डैश, अब देखो विच डैश बिकेम, अब विच आपका रिलेटिव प्रोनाउन है, इसके बीच में कुछ आना है, बिकेम आपकी वर्ब है, विच आपका सब्जेक्ट बन सकता है, कोई बात नहीं, यानी कि आपको यहाँ पे वर्ब से पहले अगर कुछ लगाना है तो आप सिंपल सी बात है एडवर्ब लगाओगे। भाई वर्ब के बाद तो एडजेक्टिव वगैरह कुछ आ भी सकता था, लेकिन वर्ब से पहले तो एडवर्ब ही आएगा। अब एडवर्ब आएगा तो देखो बेटर आपका एक एडजेक्टिव होता है, ठीक है, स्लोअर आपका एडजेक्टिव होता है, दो ऑप्शन आपके ऐसे हट जाएंगे। फास्टर भी जनरली एडजेक्टिव के तरीके से लगाते हैं। बाकी ये जो लेटर है इसका मतलब होता है बाद में, ये एडवर्ब होता है, इसका मतलब ये आ सकता है। तो विच लेटर बिकेम, जो कि बाद में बन गया a part of the Vishwa Bharati, जो विश्व भारती यूनिवर्सिटी थी जो इसकी स्थापना 1921 में हुई, उसका पार्ट बन गया बाद में। तो लेटर का यहाँ पे सेंस है बाद में, यही आपका करेक्ट आंसर है। Located in an dash village, अब आर्टिकल एन दिखाई दे रहा है। आर्टिकल एन के हिसाब से अगर आप ऑप्शंस देखें तो यहाँ पे कैसा साउंड आना चाहिए, वॉवल साउंड आना चाहिए। और वॉवल साउंड अगर आना चाहिए तो मैजिकल नहीं आ सकता है, नॉर्मल नहीं आ सकता, रिलायबल नहीं आ सकता। कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, इडलिक। इडलिक का मतलब होता है बहुत शांत, एकदम बड़ा सभ्य सा जहां पे वातावरण हो वो। सो शांत विलेज है, सम डिस्टेंस जो कि कुछ दूरी पर भी है, some distance from the city of Kolkata, Kolkata से कुछ दूरी पर है। कला भवन, जो कला भवन है प्रेजेंटेड, उसने प्रेजेंट किया एन इलस्ट्रेटिव मेथोडोलॉजी। इलस्ट्रेटिव यानी कि पूरी डिटेल्ड मेथोडोलॉजी, यानी कि एक तरीके of art training, art training की डिटेल्ड मेथोडोलॉजी उसने प्रेजेंट की कला भवन ने। In which studio based practice, अब देखो जिसमें स्टूडियो बेस्ड जो प्रैक्टिस थी was dash in favour of learning through observation. कहा गया है कि स्टूडियो बेस्ड प्रैक्टिस को डैश कर दिया गया किसके फेवर में, learning through observations and living as a part of nature. अब देखो एक तो स्टूडियो में बैठना है और दूसरा लर्निंग को ऑब्जर्व, मतलब सीखना है आपको ऑब्जर्व करके, लोगों के बीच में रह के, नेचर में रह के, नेचर को ऑब्जर्व करके आपको सीखना है। तो हम कह सकते हैं दो चीजें हैं, या तो स्टूडियो वाला, तो स्टूडियो वाली को उन्होंने क्या किया, क्या उन्होंने एक्सेप्ट किया? नहीं भाई, किसी चीज के फेवर में हम किसी चीज को एक्सेप्ट नहीं, रिजेक्ट करते हैं। तो हम कह सकते हैं कि उसको रिजेक्ट कर दिया गया किसके फेवर में, जो दूसरी बताई गई है उसके फेवर में। आगे देखेंगे, the natural surroundings with the dash of bare red earth dotted with trees. कहा गया है कि जो नेचुरल सराउंडिंग्स थी विथ जिस किसके साथ थी, the dash, the dash of bare red earth. देखो मर्क, मर्क का मतलब होता है धुंध, क्या हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो ब्यूटीफुल सराउंड नेचुरल सराउंडिंग है वो धुंध के साथ है? बेयर रेड अर्थ, खाली जमीन पे धुंध नहीं हुआ करती है। डॉटेड विथ ट्रीज, जिसमें ट्री हो वहां पे धुंध नहीं होती है। यहाँ पर नेचर के लिए पॉजिटिव बात की गई है। मर्क आपका नेगेटिव वर्ड है, हेज धुंधलापन नेगेटिव वर्ड है, ठीक है। बैंड, बैंड तो म्यूजिक वगैरह वालों के लिए बोल देते हैं। यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा विस्टा। विस्टा का मतलब होता है व्यू, शानदार व्यू। अभी रिसेंटली आपने देखा भी होगा सेंट्रल विस्टा नाम से एक प्रोजेक्ट लेके आई थी सेंट्रल गवर्नमेंट, जिसमें जो सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिसेज हैं उनका रिकंस्ट्रक्शन हो रहा था, तो विस्टा यानी व्यू, तो इस व्यू की बात की गई है तो विस्टाज हो जाएगा। Vistas of bare red earth dotted with trees, the colours of the changing seasons, the animals and the birds, inspiration to students. जो एनिमल्स थे, जो बर्ड्स थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने भाई क्या एग्री किया इंस्पिरेशन। भाई इंस्पिरेशन क्या होता है? इंस्पिरेशन मिलता है, प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि किसी की सक्सेस स्टोरी आपके लिए इंस्पिरेशन प्रोवाइड करती है, तो ऐसे ही जो एनिमल्स थे, जो बर्ड्स थी, उन्होंने प्रोवाइड किया क्या, इंस्पिरेशन प्रोवाइड किया किसके लिए, स्टूडेंट्स के लिए। आगे देखेंगे तो ये आपका पूरा क्लोज टेस्ट था। अगला आपका जो क्वेश्चन है, improved rail transport is essential for business. तो एसेंशियल का पूछा है क्या, सिनोनिम पूछा है दोस्त। एसेंशियल का मतलब होता है जरूरी। अब जरूरी में देखो टेक्निकल तो अलग चीज है, ट्रिवियल का मतलब होता है तुच्छ एकदम, रिकमेंडेड यानी कि जिसको रिकमेंड किया जाता है, और क्रूशियल का मतलब होता है जरूरी। तो जरूरी यानी कि क्रूशियल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला जो आपका क्वेश्चन है, डेसोलेट। डेसोलेट का मतलब क्या होगा दोस्त, डेसोलेट का क्या मीनिंग होगा? देखो डेसोलेट का मतलब होता है कोई चीज जो बड़ी डिप्रेसिंग सी है, कोई चीज जो आपको उदास बनाती है, उदास। डेसोलेट का मतलब उदास। तो यानी कि ये शब्द आपका कैसा है, नेगेटिव। इसका पूछा क्या है, सिनोनिम, तो नेगेटिव नेचर का ही चाहिए। स्टर्डी का मतलब होता है स्ट्रांग, ये नहीं हो सकता है। होपफुल पॉजिटिव शब्द है, आशावादी, फॉर्चुनेट पॉजिटिव शब्द है, भाग्यशाली। डिप्रेसिव का मतलब है जो डिप्रेस करते हैं, जो डिप्रेसिंग हो बहुत ज्यादा, वही हो जाएगा डिप्रेसिव। आगे देखेंगे, select the word segment that substitutes या the bracketed word segment correctly and complete the sentence meaningfully. Sentence को मीनिंगफुल बनाए। देखो भाई अनलेस, अनलेस हो अनटिल हो, इन दोनों के साथ में दो चीजें हमें ध्यान रखनी होती है, एक तो नॉट नहीं आता है, एक सेल will नहीं आते हैं। अब अनलेस के साथ में देखो विल आ रखा है, नहीं आएगा, विल आ रखा है, नहीं आएगा, वुड आ रखा है, नहीं आएगा, कौन सा आ जाएगा, वी वन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, ये सही आंसर हो जाएगा। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन हो गया। आगे देखेंगे, टू रिस्ट्रेन और compel a person to do something by force. अच्छा अभी हमने शायद किया भी था तो कोर्स हो जाएगा, गलती से रिपीट हो गया, माफी चाहेंगे। अब देखो एक चीज और बता देता हूँ आपको, ये जो हमने सेट आपको यहाँ पे दिया है इसकी प्रिंटेबल फाइल आपको डेली के डेली टेलीग्राम, वोकैब वंडर्स और english बाय Prashant SIR पे मिलती रहेगी। डेली एक प्रिंटेबल फाइल आपको मिलेगी। जैसे ही टेस्ट आपका यूट्यूब पे अपलोड होगा साथ में ही वो फाइल आपकी टेलीग्राम पे अपलोड हो जाएगी। तो टेलीग्राम अगर वोकैब वंडर्स आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें मेरे सभी भाई, ठीक है।
I have all the technical and communicational skills necessary to crack any interview, it will be dash. मैंने कहा देखो सेंटेंस को समझने की जरूरत है, आई सेंटेंस का सब्जेक्ट है, हैव आपकी वर्ब है, I have मेरे पास है, क्या है, ऑल द टेक्निकल, मेरे पास सभी टेक्निकल और कम्युनिकेशनल स्किल्स हैं, जो कि क्या है, नेसेसरी, जो कि जरूरी है। किस चीज के लिए नेसेसरी है, टू क्रैक, क्रैक करने के लिए। क्या क्रैक करने के लिए, एनी इंटरव्यू, कोई भी इंटरव्यू, कोई भी इंटरव्यू क्रैक करने के लिए जितने नेसेसरी स्किल्स चाहिए होते हैं वो मेरे पास सब हैं। इसलिए इट विल बी, यह होगा मेरे लिए क्या, आसान काम। अगर सारे स्किल्स हैं तो आसान काम होगा। तो यहाँ पे देखेंगे a storm in a tea cup का मतलब होता है छोटे से मैटर पे बड़ा सा झगड़ा, ठीक है, तो ये नहीं हो सकता। A chip on my shoulders, खास करके ईडियम बनता है a chip on old shoulders, कह फ्रॉम ओल्ड शोल्डर्स बोल देते हैं, इसका मतलब होता है पेरेंट्स जैसा दिखना। A hard nut to crack, इसका मतलब है कोई व्यक्ति जो जिस मतलब कोई प्रॉब्लम जिसको सॉल्व करना मुश्किल है, कोई व्यक्ति जिसको मनाना मुश्किल है, तो वो हो जाता है hard nut to crack. A piece of cake का मतलब होता है बहुत आसान काम, तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे हेल्थ इंश्योरेंस आर इंपॉर्टेंट। अब देखो हेल्थ इंश्योरेंस तो सिंगुलर है, और बेटा अगर सिंगुलर है तो आर नहीं आ सकता, इसका मतलब है कि इंप्रूव हमें पढ़ना भी नहीं है, ठीक है, तो इसका मतलब है नो इंप्रूवमेंट तो हो नहीं सकता, अच्छा ऑप्शन भी नहीं है। विल बी इंपॉर्टेंट टुडे, बेटा टुडे है इसका मतलब है विल भी नहीं आ सकता, इसको हटा देंगे। वॉज नहीं आ सकता, इसको हटा देंगे। हैज बीन भी नहीं आएगा क्योंकि परफेक्ट टेंस की भी जरूरत नहीं है, तो इज इंपॉर्टेंट। आपका बहुत पूरा सेंटेंस पढ़े बिना आप आंसर मार्क कर सकते हो। आगे देखेंगे अगला आपका जो क्वेश्चन है, it was a quiet afternoon. Quiet का मतलब होता है शांत, बड़ा ही शांत सा आफ्टरनून था। अब देखो भाई सिंपल सी बात है, देखो एक तो क्वाइट होता है ये वाला, ठीक है, ये आपका एडवर्ब होता है, ठीक है, और एक क्वाइट होता है ये वाला, ये एक एडजेक्टिव होता है। इस क्वाइट का मतलब आप वेरी के सेंस में समझ सकते हैं, बहुत का सेंस देता है, और ये एडजेक्टिव शांत का सेंस देता है। अब आप खुद से बताइए कौन सा वाला सही होगा, क्या ये वाला क्वाइट आएगा? जी नहीं। क्या क्वाइट के साथ आर्टिकल एन आएगा? जी नहीं। क्या ये जो दे रखा है वो वाला क्वाइट आएगा? जी नहीं। ये नीचे जो दे रखा है अ क्वाइट आफ्टरनून, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे अगला आपका क्वेश्चन है bite the bullet. Bite the bullet का मतलब होता है कोई मुश्किल काम करने के लिए एग्री हो जाना, किसी मुश्किल परिस्थिति से सामना अगर हुआ है तो वो काम करने के लिए एग्री हो जाना। इसके लिए मैंने आपको मतलब बताया भी था बाइट द बुलेट के लिए इसका ओरिजिन होता है, वोकैब संजीवनी किताब में दिया गया है, अगर आप देखोगे तो, कि पुराने टाइम पे जब सोल्जर्स होते थे विश्व युद्ध में तो पहले एनेस्थीसिया नहीं होता था, एनेस्थीसिया यानी कि सुन्न कर देने वाली दवा। तो उसकी जगह पे लोग क्या करते थे, जब मान लीजिए किसी सैनिक को गोली लग गई, अब वो गोली निकलवाएगा तो बहुत दर्द होगा, लेकिन गोली नहीं निकलवाएगा तो मर ही जाएगा।
तो गोली निकलवाना अपने आप में एक बड़ा टास्क था, एक ऐसा चैलेंजिंग काम था जिसको करने के लिए मन नहीं करता था। तो क्या करते थे, एक बुलेट लिया और उसके दांत में रगड़ते थे, दांत मतलब चबाने के लिए कहते थे। अब मैं ये बात बोल रहा हूँ तो भी मेरे दांत में मतलब अंदर से ऐसी फीलिंग्स आती है ना कि कुछ मतलब सोचो आपके दांतों के बीच में कुछ पीतल वीतल ऐसे दबा दी जाए तो कैसा लगेगा। तो ये बड़ा मुश्किल काम था। तो अगर कोई उस बुलेट को चबाने के लिए तैयार हो गया, इसका मतलब है वो अपना ऑपरेशन कराने के लिए तैयार हो गया, और वहीं से ये ईडियम बनता है जिसका मतलब होता है कोई मुश्किल काम करने के लिए तैयार हो जाना। तो decide to do the inevitable, जो अटल है करना ही है, विच यू वर अवॉइडिंग, जो कि आप अवॉइड कर रहे थे, यही आंसर सही हो जाएगा। बाइट समथिंग वेरी हार्ड नहीं है, decide to take the easier way, आसान रास्ता नहीं है, decide to do what is good नहीं, यानी कि जो काम अवॉइड कर रहे थे वो करने के लिए तैयार हो जाना। ये पूरा सेट था आपका, ठीक है। और भाई अगर आप लोग प्रॉपर ढंग से तैयारी करना चाहते हैं किसी भी एग्जाम के लिए तो आपके लिए तीन किताबें हैं, खास करके cpo वाले बच्चों के लिए। बुक स्केप पे और अमेज़न पे दोनों पे सिर्फ और सिर्फ 99 में ये cpo वॉरियर अवेलेबल है। इससे कम प्राइस में आपको कहीं पे भी ये किताब नहीं मिल सकती है, ये क्या कोई भी किताब नहीं मिल सकती है, क्योंकि भाई तीन सौ पेजेस की किताब आपको ऐसे मिल रही है। साथ ही साथ में जो बच्चे कहते हैं कि नहीं बिल्कुल नहीं खरीदनी है, 300 पेज की भी 99 में भी नहीं लेनी है, तो ये किताब आपकी जो टेलीग्राम चैनल है वोकैब वंडर्स, उस पर फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। मैं आज फिर से डलवा दूंगा, ये पूरी की पूरी पीडीएफ के रूप में अवेलेबल है, english बाय प्रशांत सर और वोकैब वंडर्स दोनों टेलीग्राम पे, तो आप वहां से इसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। cpo के पेपर में मेंस में कॉम्प्रिहेंशन का बड़ा रोल है, तो कॉम्प्रिहेंशन क्रांति आपकी अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, बुक स्केप हर जगह अवेलेबल है, आप वहां से इसको ऑर्डर कर सकते हैं। वोकैब संजीवनी आप सभी की फेवरेट किताब, ये भी अवेलेबल है, आप इसको भी ऑर्डर कर सकते हैं। बाकी जो बच्चे बैच लेके पढ़ना चाहते हैं तो उनको मैंने शुरू में ही बताया था, हमारा english का वीओडी बैच आरजी विक्रमजीत ऐप पे मिलता है, आप वहां से पढ़ सकते हैं। बाकी भाई PRASHANT SOLANKI ENGLISH करके हमारा ये टेलीग्राम सॉरी इंस्टाग्राम हैंडल है, आप यहाँ भी हमें फॉलो करें। Vocab wonders by Prashant sir करके हमारा टेलीग्राम चैनल है, ठीक है, बाय प्रशांत सर करके है, तो इसको भी ज्वाइन कर लें। और english बाय प्रशांत सर, इस क्लास की प्रिंटेबल फाइल भी वहीं पे मिलेगी, डिजिटल नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। इसके अलावा मेरे भाई बहुत सारा कंटेंट आपको वहाँ पे मिलता है। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सभी बच्चों तक ज़रूर पहुंचाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। पूरे 11 के 11 दिन PRACTICE SET आपको कराए जाएंगे। बस आप सभी लोगों को ये चैनल PRASHANT SOLANKI ENGLISH को अभी सब्सक्राइब कर लेना है। जितने भी आपके यार प्यार परिवार दोस्त लोग हैं सभी से कहना है कि वो लोग सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जिससे कि आपको जैसे ही वीडियो हम अपलोड करते हैं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो एक कमेंट ज़रूर करके जाएं कि आप कितने खुश हैं इस सीरीज़ के साथ में, इस 11 दिन 11 सेट्स के साथ में। आज के लिए रखेंगे सिर्फ इतना ही, मिलेंगे अगली क्लास में। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।